गलत किया, उसे रन आउट नहीं करना चाहिए था, बहुत ज्यादती की है Thakur.
<laughs>
One of the catch of the tournament, कमाल, फुल ब्लडेड शॉट था पंत का जनाब, और पंत मैच टर्न ऑन कर रहा था।
बहुत बहुत तगड़ा, बहुत तगड़ा। तो बिकॉज ऋषभ पंत जो है वो 200 के स्ट्राइक रेट से खेल रहा था and he was looking very dangerous.
Siraj से ज्यादा मैं कोहली की विकेट कंसीडर करूंगा। वन हैंडेड फ्लाइंग जट,
जय हिंद दोस्तों, गुड इवनिंग। एक मैच और ख़त्म हुआ और इस मैच में डबल डिजिट बनाने का कंपटीशन देखने को मिला। 55 बन रहे हैं, 66 बन रहे हैं और डीसी हार गई। डीसी इस मैच को अपने नाम नहीं कर पाई। आरसीबी ने फिर जीता मैच और पॉइंट्स टेबल पर भी अपने आप को बरकरार रखे हुए है आरसीबी। आरसीबी की तरफ से विराट कोहली की तरफ से कोई पारी नहीं देखने को मिली, गजब की पारी देखने को नहीं मिली। जैसा कि शोएब अख्तर ने कहा था कि अगर उन्हें अपने आप को ड्रॉप होने से बचाना है तो कुछ करना होगा। उन्होंने तो भविष्यवाणी की थी मुंबई इंडियंस को लेकर भी, आज एलएसजी को हराकर मुंबई इंडियंस गेम में वापसी करेगी, लेकिन नहीं हो पाया। एनीवे, जो मज़ा आया, असली मज़ा जो आज के मैच में आया वो आया डीके को देखने का। डीके के आगे सभी फीके नज़र आ रहे हैं। डीसी की अगर बात करें तो छियासठ रन डेविड वार्नर से भी आए, बिल्कुल उतने जितने की डीके ने बनाए, लेकिन एक ओपनर है और दूसरा फिनिशर है। मैक्सवेल और डीके, इन्होंने बुनियाद रखी जीत की और बराबर की गेंदें मिली। बराबर की गेंदें मिली तो एक ने 55 और दूसरे ने 66। क्या कमाल की बैटिंग करते हैं। बैटिंग क्या, बस गदर मचा देते हैं डीके। देखते हैं Pakistani media से कैसा रिएक्शन है, उसके बाद थोड़ी सी बातें और करेंगे। शोएब अख्तर के स्टेटमेंट पर भी मैं आपको थोड़ा सा और बताना चाहूँगा ये देखने के बाद।
ने बहुत ही शानदार कैच पकड़ा और स्टेडियम एक दफा फिर गूंज गया कोहली कोहली की आवाजों से।
वन हैंडेड।
इट वाज डिफिकल्ट एंड उस मैच के बाद ही जरा सुख का सांस आया क्योंकि ऋषभ पंत जिस तरह के मूड में था, वेरी डेंजरस। तो जनाब आरसीबी ने मैच जीता है। Maxwell, DK, Hazlewood, Siraj, like they were the top performers और विद द बॉल भी विद द बैट भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेज आई हैं इंडिविजुअल। वहां पे Warner, he is dangerous dangerous batsman और मिच मार्श तो आज खेल के गया आरसीबी की जानिब से और uh, काफी स्ट्रगल किया उसने, फिर एंड ऑफ मिजरी जिस तरह आउट हुआ है वो, तो कहीं ना कहीं
गलत किया, उसे रन आउट नहीं करना चाहिए था, बहुत ज्यादती की है ठाकुर।
<laughs> तो पॉइंट्स टेबल पे जनाब एक और जीत, और अभी मैं देखता हूँ पॉइंट्स टेबल मेरे ख्याल में दूसरे नंबर पे पहुंच गए हैं। बाकी सारी एक टीम को छोड़ के बाकी सारी, गुजरात को छोड़ के बाकी सारी टीमों के तीन तीन मैच थे, जो नीचे छह टीमों के ये तीन तीन जीते थी, छह छह पॉइंट थे, तो अब इनकी ये चौथी जीत आई है, तो आठ पॉइंट हो गए आरसीबी के। और they are delighted, Kohli is delighted, Faf and everyone, and they are jumping and all that, Siraj is happy, Maxwell, everyone. और बनता भी है भैया।
Flying king, one handed, one of the catch of the tournament, कमाल, फुल ब्लडेड शॉट था पंत का जनाब, और पंत मैच टर्न ऑन कर रहा था, कैच उसका छोड़ा हसरंगा ने, फिर उसने एक ही जगह तीन चौके लात पे लगा रहा।
बहुत बहुत तगड़ा, बहुत तगड़ा। तो हसरंगा
यार इतनी रेपुटेशन हो rizwan haider, और आप एक ही जगह को टखा रहे हो, वैसे माजरत ही है।
तो कैच वाज सो गुड, और जैसी वो कैच पकड़ा तो समझे कि उम्मीदें दम तोड़ गई दिल्ली कैपिटल की, because Rishabh Pant जो है वो 200 के स्ट्राइक रेट से खेल रहा था and he was looking very dangerous, और उसकी जब विकेट आई है उसके बाद जरा सुकून आया है। और
वार्नर खेला है बहुत अच्छा, Rishabh Pant must consider himself. DK का भी कैच छूटा है, इसमें कोई शक नहीं है ऋषभ पंत से, but Warner played one of the innings, मतलब बहुत अच्छा खेल रहा था।
विराट कोहली जी फ्लाइंग चुमिया दे रहा
और ये पावल को किस लिए रखा हुआ है ये तो बता दें।
उसको रखा हुआ है कि आते
फर्स्ट बॉल डक, और मिचेल मार्श तो हमारे लिए खेल रहा था।
आ,
एनीवे जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल, नमस्कार, बले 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 बुरा। What a bowling spell by Hazlewood, Rizwan Haider साहब, कमाल की bowling, and you have to admire Siraj as well, बहुत अच्छी बॉल की है, कैच ना छूटता पंत का, फाइनली वो पंत को ले ही गया, लेकिन वो सिराज से ज्यादा मैं कोहली की विकेट कंसीडर करूंगा। वन हैंडेड फ्लाइंग जट, ओते हवा च जनाब उड्डी जा रहा है, हवा में उड़ती जाए हमारी लाल दुपट्टी मलमल की खोची। कमाल का कैच पकड़ा जी विराट कोहली ने। हेजलवुड है, हर्षल पटेल ने 40 दिया है, 40 ही दिया है अपना हसरंगा ने भी, लेकिन देखिए जहां 40 दिया है हर्षल पटेल ने, उसने बॉलें बुरी नहीं की, इक्का दुक्का बॉल लात पे खाई है, सारी बात है, लेकिन शानदार बॉलिंग की है। At the end of the day आपको आखिरी ओवर में कोई 27 रन चाहिए थे तो मुश्किल।
हाँ बहुत मुश्किल। अच्छा दोस्त कह रहे हैं जी तीसरे नंबर पे, हाँ ठीक है, वो लखनऊ भी अपना मैच जीती है आज, तो उसके भी वो पॉइंट्स जो है वो चार हो गए होंगे, चार जीतों के बाद आठ पॉइंट्स हो गए होंगे, ठीक है, जीते चार हैं, तो टॉप थ्री में भी इतने टफ कंपटीशन में बड़ी बात है।
दूसरे नंबर पे मेरे ख्याल है लखनऊ सुपर जायंट्स आपकी नई टीम जो है, वही ना, मेरे ख्याल है वही है।
अब वो अभी तो बताया, वही वही हाँ वही है।
दोस्तों आरसीबी की 16 रनों से जीत और जिस इस जीत का श्रेय जाता है ग्लेन मैक्सवेल के बाद शहबाज अहमद और डीके को। हालांकि इसको चेज़ करने के लिए भी कोशिशें हुई, वार्नर ने करके दिखाया, आ, कप्तान ने करके दिखाया, लेकिन नहीं बात बनी। एनीवे कोई बात नहीं, चलता है। आपको कैसा लगा ये मैच बताइएगा। हम बात करते हैं शोएब अख्तर की। शोएब अख्तर ने विराट कोहली और रोहित शर्मा दोनों के लिए बड़े बयान दिए।
विराट कोहली के लिए उन्होंने कहा कि अगर वे अपने आप को बरकरार नहीं रखते हैं, इसी तरह से इसी फॉर्म में रहते हैं, इतनी ही बेकार फॉर्म उनकी रहती है, तो यहाँ कोई नहीं बच पाया है, वे भी नहीं बच पाएंगे, ड्रॉप हो जाएंगे। और इसके साथ ही एक बयान उन्होंने रोहित शर्मा और मुंबई इंडियंस के लिए दिया। उन्होंने कहा कि मुंबई इंडियंस वापसी करेगी, लेकिन नहीं हो पाया। यहाँ हुई बातचीत पर आप अपनी किस प्रकार की राय रखते हैं, आज के दोनों मैचेस पर आपका क्या सोचना है, कमेंट कीजिएगा। मिलेंगे सुबह, इजाज़त, जय हिंद।